जावा सीखने के लिए हमारे Channel Learn Coding को SUBSCRIBE करें।
आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा hierarchicalinheritance के बारे में। तो ये हमारा टाइप नंबर फोर है इनहेरिटेंस का। इससे पहले मैंने तीन टाइप बताए हैं, Channel के ऊपर जाके देख लीजिए अगर आपने नहीं देखा है। स्टार्ट करते हैं what is hierarchicalinheritance, इसका सिंटैक्स एग्जाम्पल प्रोग्राम भी बताऊंगा, ठीक है। पहले ये होता क्या है वो जानो। A inheritance which contain only one super class and multiple sub classes and all subclass directly extends superclass is called hierarchical inheritance. Hierarchical inheritance हम उस इनहेरिटेंस को कहते हैं जिसके पास केवल एक सुपर क्लास होता है और सब क्लासेस बहुत सारे हो सकते हैं, एक से ज़्यादा होगा, ठीक है। और वो सब क्लासेस डायरेक्टली सुपर क्लास को एक्सटेंड करते हैं, उसी को बोलते हैं hierarchicalinheritance. फिगर को देखो मेरे, एक सुपर क्लास है और तीन सब क्लासेस है, और ये देखो तीनों सब क्लासेस डायरेक्टली एक्सटेंड कर रहे हैं सुपर से, है ना। जो भी चाहिए सुपर से डायरेक्ट मांगेंगे ये लोग। तो इसी चीज़ को सिंटैक्स में कैसे लिखेंगे, ये देखो क्लास ए है, यहाँ पे कुछ भी कोडिंग किया हुआ है, तो ये हमारा सुपर क्लास हो गया। अब यहाँ पे क्लास बी मैंने बनाया है जो कि हमारा पहला सब क्लास है, ये क्या कर रहा है, एक्सटेंड कर रहा है ए को। तो ए का जो भी कोड यहाँ पे था यहाँ पे आ चुका है, हम रीयूज़ कर सकते हैं बी के अंदर, और इसका खुद का भी यहाँ पे कोड लिखा हुआ है। तो ये हो गया कि डायरेक्टली क्लास बी हमारा सब class class A super class को एक्सटेंड कर रहा है, ठीक है। एक और क्लास सी है जो कि हमारा सेकेंड सब क्लास है, ये भी क्या कर रहा है, सुपर क्लास ए को ही एक्सटेंड कर रहा है। तो इसका जो भी कोड है ना, तो यहाँ पे भी आ जाएगा, यहाँ पे भी हम रीयूज़ कर सकते हैं सेम कोड को। इनहेरिटेंस का तो यही फ़ायदा होता है, और इसने खुद का भी कुछ कोड लिख रखा है। तो यहाँ पे देखो सब क्लासेस एक से ज़्यादा होने चाहिए, लेकिन super class must be single, और ये सुपर क्लास को डायरेक्टली एक्सटेंड करेंगे, उसी को कहते हैं hierarchicalinheritance. चलो इसी सेम सिंटैक्स का यूज़ करके प्रोग्राम कैसे बनेगा वो बताता हूँ।
गाइस, जो सिंटैक्स मैंने आपको hierarchicalinheritance का लिख के दिखाया है, उसी सिंटैक्स का यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ प्रोग्राम को बनाने के लिए। तो प्रोग्राम बनाने से पहले ये बताता हूँ आपको कि इनहेरिटेंस को डेवलप ही किया गया है कोड को रीयूज़ करने के लिए। तो अलग-अलग टाइप के इनहेरिटेंस में आप अलग-अलग तरीके से कोड को रीयूज़ कर सकते हैं। जैसे सिंगल इनहेरिटेंस में अलग तरीका है, मल्टीपल तो सपोर्ट करता ही नहीं है, लेकिन मल्टी लेवल में अलग तरीका है रीयूज़ करने का। तो उसी तरह से हायरार्किकल में भी एक अलग तरीका होता है कोड को रीयूज़ करने का। वो तरीका क्या है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले मैं सिंटैक्स लिख देता हूँ। हायरार्किकल में एक सुपर क्लास रहेगा, जैसे मैंने यहाँ पे ए नाम का एक सुपर क्लास बना लिया, और यहाँ पे जो सब क्लासेस होगा ना एक से ज़्यादा होगा, और जो कि सेम सुपर क्लास ए को ही एक्सटेंड करेगा। जैसे यहाँ पे बी कर रहा है ए को एक्सटेंड, अगर मैं एक और सब क्लासेस बना दूं, आप अपने हिसाब से जितना बनाना चाहो बना सकते हो। ये भी अगर ए को ही इनहेरिट करे, तो इसी को बोलते हैं hierarchical inheritance. सब क्लासेस का लिमिट नहीं है, आप जितना चाहो बना सकते हो। तो hierarchical inheritance बनाने का पर्पस ये होता है कि मान लो आपके पास हजारों सब क्लासेस हैं बी और सी की तरह, और उन सभी सब क्लासेस में एक ऐसा सोर्स कोड होना चाहिए जो सब यूज करना चाहते हैं, इसको भी वही चाहिए, इसको भी वही चाहिए। तो उस केस में आप उस कॉमन सोर्स कोड को अपने यहाँ पे सब क्लास के अंदर लिख दो। ये क्या करेंगे, यूज कर लेंगे क्योंकि इन्होंने एक्सटेंड कर रखा है सुपर क्लास ए को। तो चलो दिखाते हैं मैंने क्या बोला है, उसको रियल में कैसे इम्प्लीमेंट करना है। तो मान लो इसके पास एक मेथड है जिसका नाम है इनपुट, ठीक है, और इसके अंदर अगर मैं लिखूं system dot out dot println, और मैंने क्या लिखा, एंटर योर नेम, ठीक है, ये मैसेज मैंने यहाँ पे लिख डाला। अब क्लास बी में आते हैं जो कि पहला सब क्लास है। ये अपना नेम एंटर करना चाहता है, तो ये चाहता है कि मैं जब भी नेम इनपुट करूँ ना तो मुझे एक मैसेज मिल जाए। तो ये इस कोड को रीयूज करना चाहता है, रीयूज कर लेगा क्योंकि एक्सटेंड किया हुआ है। अब ये अपना कोडिंग आगे से लिखना स्टार्ट करेगा, इसको ये वाला लाइन लिखने का दरकार नहीं है, ठीक है। तो इसके पास एक मेथड है सो, मान लो ये इसने खुद से बनाया, बना ही रहा है। यहाँ पे इसने क्या किया, system dot out dot print L N लिखा यहाँ पे, और यहाँ पे ये क्या बोल रहा, माय नेम इज अंकित, ठीक है, यहाँ पे इसने ये लिख दिया। अब उसके बाद अपने पास एक और सब क्लास है सी। सी भी क्या सोच रहा, सी भी अपना नेम इनपुट कराना चाहता है, इसके पास एक अलग मेथड होगा डिस्प, ठीक है। यहाँ पे भी मैसेज देंगे system dot out dot print L N, ये भी बोल रहा माय नेम इज यहाँ पे अंकुश, क्योंकि ये इसका खुद का मेथड है, इंडिपेंडेंट है, कुछ भी कोड लिख सकता है, जरूरी नहीं है कि ये नाम जो लिखा है ये भी वही लिखे, ठीक है। यहाँ पे दोनों मेथड सेम इसलिए नहीं करा मैंने क्योंकि ओवरराइडिंग हो जाएगा, जब ओवरराइडिंग बताऊंगा आपको वहां पे क्लियर कर दूंगा, ठीक है। अभी ऑब्जेक्ट बनाने की बात आती है ना, तो आपको एक बात ध्यान में रखना है कि ऑब्जेक्ट आपको हमेशा सब क्लासेस का बनाना है। क्यों? क्योंकि सब क्लासेस के पास तो सुपर का प्रॉपर्टी होता ही है और इसका खुद का भी होता है, तभी तो आप इनहेरिटेंस का फायदा उठा पाओगे। तो आप बी का ऑब्जेक्ट बी में बना सकते हो, यहाँ पे सी का यहाँ पे बना सकते हो, लेकिन ऑब्जेक्ट बनाने के लिए मैं एक अलग क्लास बना रहा हूँ, उस क्लास का नेम होगा हमारे डेमो। इस डेमो क्लास के अंदर मेन मेथड बनाएंगे और यहाँ पे अपना ऑब्जेक्ट क्रिएशन का काम करेंगे। सबसे पहले क्लास बी का ऑब्जेक्ट अगर मैं बनाऊं तो यहाँ पे इस तरह से हमें लिखना होगा ये सोर्स कोड, और अगर क्लास सी का भी मैं बनाने चला जाऊं तो सेम सोर्स कोड यहाँ पे सी के लिए भी मुझे लिखना होगा।
अभी क्लास बी का ऑब्जेक्ट रेफरेंस है आर, तो ये सुपर क्लास के इनपुट मेथड को कॉल कर सकता है क्योंकि इसको उसके सोर्स कोड को रीयूज करना है, इसे ज़रूरत है। और इसके पास भी एक खुद का मेथड है जिसका नेम है शो, इसने खुद रखा है, ठीक है। अभी क्लास सी के पास भी सेम रिक्वायरमेंट है, इसको भी अपना कोड एग्जीक्यूट कराना है। इसका are to object है, यहाँ पे are to. Code को सेव करते हैं और आपको मैं रिजल्ट दिखाता हूँ कि हम जो चाहते हैं वो आ रहा है कि नहीं। यहाँ पे बोल रहा variable R two type of C method show, okay. यहाँ पे मेथड डिस्प हमें लिखना होगा क्योंकि क्लास सी में डिस्प मेथड है, शो नाम का नहीं है, ठीक है। अभी चलते हैं, रिकम्पाइल करा हमने, ये हो गया कंपाइल, रन। तो देखो एंटर योर नेम, सबसे पहले माय नेम इज अंकित आ गया जो कि इस बी क्लास का रिजल्ट है। उसके बाद enter your name, my name is Ankush यहाँ पे आ चुका है। तो ये दोनों सब क्लासेस ना सुपर क्लास के इस सोर्स कोड को रीयूज कर रहे हैं। तो अगर आपके पास भी ऐसा रिक्वायरमेंट हो कि आपको अपने पर्टिकुलर किसी सोर्स कोड को अपने हजारों लाखों सब क्लासेस में यूज करना है, तो आप कॉमन वाले सोर्स कोड को इस सुपर क्लास में लगा दो और एक्सटेंड कर दो, तो अपने आप सभी रीयूज करते रहेंगे। जैसा यहाँ पे बी और सी कर रहे हैं, देखो बी ने भी इस लाइन को यूज करा और सी ने भी यूज करा, दोनों के अलग-अलग ऑब्जेक्ट से हमने जब कॉल करा। तो यही पर्पस होता है HierarchicalInheritance का यूज करने का। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो समझ में आ गया है, पसंद आ गया है। अगर जावा कंप्लीट सीखना है तो इस प्लेलिस्ट को क्लिक कर दीजिए जो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है।